आज हमने बनाने वाले हैं इस तरह के kabaab, जिसमें moong dal, उड़द दाल, छिलके वाली दालों का इस्तेमाल हुआ है और उसके साथ nutrila का इस्तेमाल हुआ है। तो ये टिक्कियाँ भी कह सकते हैं आप, इसको kabaab भी कह सकते हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं कैसे बनते हैं ये। Damita's Kitchen में आज हम बनाने जा रहे हैं दाल और nutrila से बना एक नाश्ता। तो इसमें मैंने छिलके वाली दाल का इस्तेमाल किया है और ये बहुत ही न्यूट्रिएंट्स से भरा हुआ नाश्ता है, क्योंकि इसमें मैंने उड़द की दाल ली है 1 katori और मूंग की दाल ली है 2 katori, वो भी छिलके वाली, और उसको हमने 7 से 8 घंटे के लिए गला करके अच्छे से धो करके उसका सारा पानी निकाल दिया है। nutrila एक बाउल लिया है, उसको उबाल लेना है अच्छे से और इसका भी सारा पानी अभी निकालना है, निकाला नहीं है, अभी निकालना है। और प्याज लेना है आपको, प्याज को मिक्सर में पीसना है और उसका भी सारा पानी निकाल देना है, सिर्फ आपको जो उसका एक्सट्रैक्ट है वो लेना है। लहसुन और मिर्ची को भी आपको दरदरा कूट लेना है। तो आइए बनाने के प्रोसेस में आगे शुरू करते हैं। सबसे पहले इन दालों को दरदरा पीस लेंगे और जब दाल पिस जाएंगी उसके बाद हम ये न्यूट्रिएंट nutrila का सारा पानी निकाल करके इसको भी दरदरा पीस लेते हैं। उसके बाद हम बनाने का प्रोसेस आगे शुरू करते हैं। और देखिए हमने दाल को अच्छे से पीस लिया है, दरदरा पीसना है आपको इस तरह से। और इसके साथ ये जो हमने nutrila लिया था इसको भी दरदरा पीस लिया है और इसके साथ हमने लहसुन और मिर्च को भी कूट दरदरा पीसा है। और मैंने प्याज का बताया था, प्याज का रस निकाल लेना है आपको। ज़ीरा पाउडर, थोड़ी सी lal mirch, चाट मसाला, namak, थोड़ा सा garam masala, थोड़ी सी kali mirch, saunf, ajowayan. और मैंने यहाँ पर बेसन लिया है, बेसन को मैंने भूंज लिया है हल्का सा, मतलब हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है आपको। अगर बाइंडिंग में कभी बाइंडिंग गीली होती है तो उसके लिए बेसन की रिक्वायरमेंट हमें लगेगी। और थोड़ा सा kala namak. आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले दाल में ये nutrila जो हमने पीस करके रखा है ये इसको मिक्स कर देना है। इसके बाद डालना है इसमें प्याज जो हमने क्रश करके रखा था। अनियन है, एक अनियन है। इसके साथ मैंने 5 से 7 लहसुन लिए थे और 3 hari mirch लिया था, उनको भी क्रश कर लेना है और इस तरह से मिक्स करना है। और अब इसमें जाएंगे हमारे मसाले, 1 चम्मच ज़ीरा पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची क्योंकि hari mirch हम ऑलरेडी डाल चुके हैं, थोड़ी सी काली मिर्ची लगभग 2 से 3 पिंच भर के, थोड़ा सा garam masala. Garam masala से इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो इसलिए garam masala डालते हैं। और ये लगभग जैसे kabaab बनता है उसी तरह का इसका टेक्सचर आएगा। इसके साथ इसमें डाल रहे हैं saunf और ajowayan. इसके साथ इसमें डाल रहे हैं हम थोड़ा सा चाट मसाला। इसके साथ डाल रहे हैं इसमें हम kala namak 1 चम्मच भर के, और इसके साथ डालना है हमें अकॉर्डिंग टू टेस्ट salt. और अभी बेसन अभी इस्तेमाल अगर ज़रूरत पड़ेगी तो करेंगे। और एक बार इसको अच्छे से हाथ से सारे मसालों को इसमें अच्छे से मिक्स करना है इस तरह से, इससे इसमें अच्छे से मसाले मिक्स हो जाएं। चम्मच से भी कर सकते हैं पर मैं हाथ से कर रही हूँ, हाथ से अच्छे से मिक्स हो जाता है। और मिक्सचर को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया और हल्का सा गीलापन इसमें है तो मैं इसमें लगभग एक, एक से 2 चम्मच भर के ये roasted besan इसमें मिक्स कर रही हूँ। इससे इसकी बाइंडिंग अच्छे से बन जाएगी। तो इसको भी एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
और ये मिक्सचर अच्छे से रेडी हो गया। अब इसमें से हम थोड़ी थोड़ी इसमें से मिक्सचर लेंगे और ऐसे हाथ पे लेकर के आप चाहें तो थोड़ा सा पानी भी लगा सकते हैं हाथ में और इसको लेकर के ऐसे छोटे छोटे बॉल्स इसकी क्रिएट कर लेना है। और अगर आप थोड़ी सी बड़ी बॉल्स बिल्कुल kabaab के शेप में खाना चाहें तो थोड़ी सी बड़ी बॉल्स भी बना सकते हैं। तो इसको बना के हम रेडी कर लेते हैं। और देखिए हमने सारी ये जो kabaab वाली टिक्कियाँ हैं इनको बना करके रेडी कर लिया है। मैंने दो शेप में बनाया है, आप चाहें तो इस सिलेंड्रिकल शेप में भी बना सकते हैं या आप गोल शेप में भी बना सकते हैं। और अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर तेल यहाँ पर पैन चढ़ाया है और इसको डीप फ्राई नहीं करेंगे, shallow fry करेंगे। तो इसके लिए हम पहले पैन में डालेंगे तीन से चार चम्मच भर के तेल। और क्योंकि हम डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं और इसमें एक एक करके जमाएंगे हमारे kabaab. और इसमें तेल को आपको अच्छे से फैला देना है और इसमें डालना है एक एक करके ये टिक्कियाँ जो हमने kabaab वाली टिक्कियाँ बनाई हैं। और क्योंकि ये nutrila से बन रही है इसलिए इसका नाम kabaab दे सकते हैं, अदरवाइज़ ये टिक्कियाँ ही इसको हम कहते हैं। और मैं सारी टिक्कियों को इसमें एक बार जमा दे रही हूँ। और इस और आपको जो गैस की फ्लेम है वो मीडियम रखना है, स्लो के बीच में रखना है। मीडियम से स्लो भी कर सकते हैं, बिल्कुल स्लो फ्लेम में इसको एक तरफ से पूरा क्रिस्प होने देना है और इसको बिल्कुल नहीं छूना है जब तक ये पूरा क्रिस्प नहीं हो जाए, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और टूटने का डर रहता है, इसलिए अभी इसको बिल्कुल नहीं छूना है। लगभग इसको पूरा क्रिस्प होने देंगे, उसके बाद इसको हम पलटेंगे। और सबसे पहला वाला जो मैंने इसमें kabaab डाला था और ये टिक्की अच्छे से हो गई है, इसको ये देखिए खुद इसने अपनी जगह छोड़ दी है। अब इसको धीरे से फोक के हेल्प से धीरे से इसको ऐसे करके पलटना है, ज़्यादा फोर्सफुली कुछ नहीं करना, ये देखिए, नहीं तो नीचे से टूटने का इसमें डर रहता है। इसको मैंने पलट दिया। ऐसे ही मैं सारी टिक्कियों को एक एक बार चेक कर लेती हूँ और फिर इसको धीरे धीरे पलटेंगे। और सारे kabaab हमने एक साइड से कुरकुरे होकर के पलट दिए हैं और इसको हल्का हल्का प्रेस कर देना है और दूसरे साइड से भी इसको अच्छे तरीके से ऐसे तेल इसमें है, इसको ऐसे तेल को चलाते रहना और उसको अच्छे से क्रिस्प होने देना है। जैसे ही क्रिस्प हो जाएगा दूसरे साइड से भी ये बन के रेडी हो जाएगा। तो इसको अभी बिल्कुल मध्य आंच में आपको ये प्रोसेस करनी है। तो अभी ये हो रहा है, अभी सेकेंड साइड से हो जाएगा तो मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसे बना है। और देखिए ये दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्प हो गए हैं और अब इसमें बचा है ये जो बीच वाला पार्ट, तो आप इसको भी ऐसे घुमाते हुए हल्का हल्का या इसके ऊपर ऐसे ऑयल डालते हुए इसको कुरकुरा कर लीजिए साइड से भी और बस ये बन करके बिल्कुल रेडी है। और देखिए दोनों तरह के kabaab हमने बना करके रेडी कर लिए हैं। इसको आप टिक्कियाँ भी कह सकते हैं, kabaab भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें soya chunks इस्तेमाल हुई है, इसलिए हम इसको kabaab का नाम भी दे सकते हैं। और ये बहुत ही क्रिस्पी बना है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही न्यूट्रिएंट्स से भरा हुआ नाश्ता है। और ये मैंने धनिया और टमाटर की चटनी के साथ इसको सर्व किया है। आप इसको सूखा भी खा सकते हैं, बिना किसी चटनी के भी खा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी हमने इतनी अच्छी सी फिलिंग इसकी रेडी की है। ये बहुत ही डिलीशियस लगता है, तो आप ज़रूर ट्राई करिए घर पे इस तरह से kabaab बना करके। और इसमें सारी दालें इस्तेमाल हुई हैं, इस तरह से दाल दालों में आप नए नए एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। और फिर बताइए मुझे कैसे बने आपके kabaab, अपने कमेंट्स बॉक्स में मेरा में शेयर करिए अपने कमेंट्स। और thank you for watching this lovely video. Thank you for watching Damita's kitchen. Thank you everyone.